बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गांव में एक जंगल था। वहां अनेक प्रकार के जंगली जानवर रहते थे। गांव के बच्चे हमेशा अपनी बड़ी दादी से सुनते थे कि जंगल में कितने रोचक जानवर रहते हैं। एक दिन गांव के छोटे से लड़के नामक रवि ने अपने दोस्तों के साथ एक जंगल की यात्रा करने का निर्णय किया। उनकी यात्रा का मुख्य उद्देश्य जंगली जानवरों को देखना और उनके बारे में सीखना था। रवि और उसके दोस्त जंगल की ओर बढ़ते हुए देखते हैं कि एक बाघ और एक मेंढक एक साथ बैठे हैं। सब बच्चे हैरान होते हैं क्योंकि उन्होंने कभी नहीं सुना था कि बाघ और मेंढक एक साथ कैसे बैठ सकते हैं। रवि ने दिल से सोचा और फिर एक बुद्धिमान पर्याप्ति बनाई। उसने दोस्तों को बताया,
हमें देखना चाहिए कि बाघ और मेंढक कैसे साथ साथ बैठ सकते हैं और एक दूसरे को समझ सकते हैं।
धीरे धीरे वे बाघ और मेंढक के पास पहुंचे और देखा कि वे एक साथ हंसते और बातचीत करते हैं। रवि ने उनसे पूछा,
तुम दोनों एक दूसरे के साथ कैसे रह सकते हो?
बाघ ने हंसते हुए कहा,
हमारी दोस्ती में कोई दिक्कत नहीं है। हम यहाँ तक पहुँचे हैं क्योंकि हमने एक दूसरे की अद्वितीयता को स्वीकार किया है और हम एक दूसरे को समझ सकते हैं।
रवि और उसके दोस्तों को यह सीख मिली कि दो अलग अलग जीवों के बीच में भी मित्रता और समझ हो सकती है। वे गांव लौटकर खुशी खुशी अपने अनुभवों को दादी से साझा करते हैं और सभी बच्चे ने उनकी कहानी से बहुत कुछ सीखा।